IDTV indradhanush.
ये सुन के आप चौंक सकते हैं, लेकिन यह आने वाले दिनों में सच हो सकता है। झारखंड की सरकार में इस प्रस्ताव पर विचार चल रहा है कि जिन लोगों के पास ऊंची डिग्रियां हैं, जो लोग ज्यादा पढ़े लिखे हैं, वे निचले स्तर की सरकारी नौकरियों से वंचित रहेंगे। राज्य में JSSC यानी झारखंड स्टाफ सेलेक्शन कमीशन की परीक्षाओं की जो मौजूदा नियमावली है, उसमें इस तरह के बदलाव का ड्राफ्ट तैयार किया गया है। यह ड्राफ्ट राज्य सरकार के कार्मिक विभाग ने तैयार किया है और इसे विचार के लिए राज्य के चीफ सेक्रेटरी के पास भेजा गया है। दैनिक जागरण की एक रिपोर्ट के मुताबिक इसके पीछे विभाग की दलील ये है कि जिन नौकरियों के लिए मैट्रिक की अर्हता निर्धारित है, उसकी परीक्षाओं के लिए मैट्रिक से ऊपर की शैक्षणिक योग्यता यानी इंटर ग्रेजुएट, पोस्ट ग्रेजुएट भी बड़ी संख्या में आवेदन कर देते हैं। ऐसी स्थिति में मात्र मैट्रिक पास अभ्यर्थियों की हकमारी हो जाती है। आपको मालूम है कि झारखंड में सरकारी कर्मचारियों की नियुक्ति के लिए परीक्षाएं आयोजित करने की जिम्मेदारी JSSC की है। कार्मिक विभाग ने JSSC परीक्षाओं की नियमावली में बदलाव का प्रस्ताव देकर राज्य के मुख्य सचिव के पास विचारार्थ भेजा है। अगर इस प्रस्ताव को हरी झंडी मिल जाती है और इसे नोटिफाई कर दिया जाता है, तो फिर मैट्रिक स्तर की परीक्षाओं के लिए इंटर, स्नातक या अन्य तरह की उच्च शिक्षा प्राप्त छात्र युवा आवेदन नहीं कर पाएंगे। यह सच्चाई है कि राज्य में तृतीय और चतुर्थ वर्ग के पदों पर ऊंची डिग्रियों वाले सैकड़ों लोग कार्यरत हैं। पीजी, बीटेक और पीएचडी डिग्री होल्डर भी कई छोटी सरकारी नौकरियों में काबिज हैं। यह भी सच है कि तीसरे चौथे दर्जे की नौकरियों की वैकेंसी निकलने पर उच्च शिक्षा प्राप्त लोग भी बड़ी तादाद में परीक्षा में शामिल होते हैं। कई विभाग और दफ्तर ऐसे हैं जहां मैट्रिक पास सहायक के अधीन उच्च शिक्षा की डिग्री वाले भी काम कर रहे हैं। इससे कामकाज में एक असहज स्थिति तो जरूर पैदा होती है। वैसे यह तय माना जा रहा है कि नियमावली में इस तरह का संशोधन होने पर उसका विरोध होगा। इसे कोर्ट में भी चुनौती दी जा सकती है, क्योंकि पूरे देश में शायद ही कहीं ऐसी व्यवस्था हो जिसमें उच्च शैक्षणिक डिग्री होने पर अभ्यर्थी को किसी प्रतियोगिता परीक्षा से डीबार कर दिया जाए। सनद रहे कि झारखंड में परीक्षा और नियुक्ति की नियमावलियों को लेकर लगातार विवाद खड़े होते रहे हैं। ऐसे विवादों के कारण पिछले तीन चार साल में ही एक दर्जन से ज्यादा नियुक्ति परीक्षाएं और प्रक्रिया या तो रद्द की गई है या फिर बाधित हुई है।
IDTV indradhanush.